Hi friends, myself Dr.Shashi Boricha आपका मेरे चैनल पे बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं आपको एक कंडीशन एक्सप्लेन करूँगी जिसका नाम है ichthyosis vulgaris. मैं आपको बताऊँगी कि ये क्या होता है, इसमें क्या-क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ Homeopathic मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। लेकिन उससे पहले आप प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आखिर ichthyosis vulgaris क्या होता है? तो ये एक तरीके का स्किन कंडीशन है जिसमें पर्सन की जो स्किन है वो एक्सट्रीमली ड्राई होने लग जाती है। स्किन में बहुत ज़्यादा ड्राइनेस होता है। ये इनहेरिटेड कंडीशन भी हो सकती है या फिर ये एक्वायर्ड भी हो सकता है। ये जेनेटिक भी हो सकती है, जैसे कि आप अगर आपकी फैमिली में किसी को ये कंडीशन हुई थी तो आपको भी हो सकता है, या फिर ये कई सारी बीमारियों के वजह से भी हो सकती है। नॉर्मली हर पर्सन की स्किन कभी ना कभी लाइफ में ड्राई हो जाती है, लेकिन इस कंडीशन में ऐसा देखा जाता है कि पर्सन की जो डेड स्किन सेल्स है वो कभी रिमूव ही नहीं होती और वो स्किन में जमा हो जाती है। अब मैं आपको इसका सिम्टम बता देती हूँ कि अगर किसी पर्सन को ichthyosis vulgaris हुआ है तो उसमें आपको क्या-क्या symptoms दिखाई देंगे। तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट सिम्टम यही है कि पर्सन का जो स्कैल्प है वो काफ़ी ज़्यादा फ्लेकी हो जाता है, स्किन में इचिंग होने लग जाती है, स्किन में पर्सन को पॉलीगन शेप के स्केल्स फॉर्म होने लग जाते हैं। इसके अलावा जो स्केल्स हैं वो कई बार ब्राउन या फिर ग्रे कलर के हो सकते हैं, कुछ केसेस में ये वाइट कलर के भी हो सकते हैं। पर्सन की जो स्किन है वो एक्सट्रीमली ड्राई होने लग जाती है, सीवियरली ड्राई स्किन होती है और पर्सन की स्किन काफ़ी ज़्यादा थिक होने लग जाती है। स्किन आपको टच करने में मोटी सी फील होगी। Ichthyosis vulgaris ज़्यादातर पर्सन को विंटर सीज़न में सीवियर हो सकता है। विंटर सीज़न में जो ठंडी हवा चलती है या फिर जो ड्राई एयर होती है उसके वजह से पर्सन को ये कंडीशन और ज़्यादा इंक्रीज़ हो सकती है। इसके अलावा ये कंडीशन ज़्यादातर पर्सन को एल्बो में या फिर लोअर लेग में हो सकता है। अगर किसी पर्सन को ichthyosis vulgaris बहुत ज़्यादा सीवियर हो जाता है, स्किन उनकी बहुत ज़्यादा ड्राई होने लग जाती है, तो पर्सन को डीप क्रैक हो सकते हैं जिसमें उन्हें पेन हो सकता है। स्किन अपने आप फटने लग जाती है और ये कंडीशन ज़्यादातर उनको सोल में हो सकती है, पैरों के या फिर हाथों के पाम में भी हो सकती है। अब मैं आपको इसका कॉज बता देती हूँ कि आखिर क्या रीज़न है किसी पर्सन को ये कंडीशन होने का। तो नॉर्मली ये कंडीशन छोटे बच्चों में होती है और एक साल तक ये कंडीशन रहती है, उसके बाद ये अपने आप क्योर होने लग जाती है। लेकिन कुछ लोग होते हैं जिन्हें ये कंडीशन कभी क्योर नहीं होती और उनकी डेड स्किन कभी स्किन से रिमूव नहीं होती। ये कंडीशन कई बार पर्सन को एडल्टहुड में भी स्टार्ट हो सकती है। ये एक तरीके का जेनेटिक कंडीशन है। अगर आपकी फैमिली में किसी को ये कंडीशन हुआ था तो आपको होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसके अलावा कई सारी डिजीज़ के वजह से भी ये कंडीशन होती है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को कैंसर हुआ था तो उसके बाद उन्हें ये कंडीशन हो सकती है। अगर किसी पर्सन का किडनी प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है या फिर उनका किडनी फेलियर हो चुका था या फिर थायराइड की कोई डिजीज़ हुई थी तो ऐसे पर्सन को भी इन फ्यूचर ये कंडीशन हो सकती है।
इसके अलावा कई सारी मेडिकेशंस को यूज़ करने के बाद भी पर्सन की जो स्किन है वो एक्सट्रीमली ड्राई हो सकती है। कई सारी बीमारियों के बाद भी ये कंडीशन होती है, जैसे कि अगर किसी पर्सन को एटोपिक डर्मेटाइटिस हुआ था या फिर अगर किसी पर्सन को सीवियर एक्जिमा की कंप्लेन थी तो ऐसे लोगों को भी ये कंडीशन हो सकती है। अब मैं आपको कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बता देती हूँ जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो मेडिसिन जैसे कि आप आर्सेनिक आयोड थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं, आप पेट्रोलियम थर्टी मेडिसिन या फिर आप हाइड्रोकोटाइल थर्टी मेडिसिन का यूज़ कर सकते हैं। ये सारी की सारी मेडिसिन आपको फोर फोर ड्रॉप दिन में दो बार डायरेक्ट अपने टंग के ऊपर यूज़ करना होगा। सो फ्रेंड्स, ये था ichthyosis vulgaris. मैंने आपको बताया कि ये क्या होता है, इसमें क्या क्या सिम्टम आते हैं, इसके कॉज क्या है और साथ ही साथ कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन जो आप इस कंडीशन के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आप किसी भी कंडीशन के लिए मुझसे कंसल्ट करना चाहते हैं तो आप मुझे मेरे व्हाट्सअप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूँगी। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो यूज़फुल और इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो आप प्लीज़ इसको लाइक कर दीजिए और साथ ही साथ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बेल आइकन है उसे प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.